हेलो फ्रेंड्स, 2003 के बाद 2023 भारत ने आज धर्मशाला ने न्यूजीलैंड को चार विकेट से हराया और 2019 साल में जो न्यूजीलैंड से सेमीफाइनल में हार गए थे उनका बदला लिया। और इन सब में सबसे बड़ा योगदान जिसका है उनका नाम है mohammmed shami, जिन्होंने इस world cup की पहली मैच खेलते हुए उन्होंने फाइफर लिया, पाँच विकेट लिया और भारत की तरफ से उन्होंने रिकॉर्ड किया world cup में लगातार दो world cup में उन्होंने पाँच पाँच विकेट लिया और 2019 साल में भी उन्होंने पाँच विकेट लिया था इंग्लैंड के विरुद्ध। तो वही शमी को जब आज प्रेजेंटेशन सेरेमनी में प्रश्न किया गया था कि क्या उनका अभिमान था टीम का ऊपर, क्योंकि वो बहुत अच्छा रिदम में था, लेकिन फिर भी उनको बाहर बैठना पड़ रहा था। उन्होंने बताया कि मेरे खेलने और ना खेलने का मुद्दा से ज-, महत्वपूर्ण मुद्दा ये है कि हमारा टीम जीत रहा है कि नहीं। अगर टीम जीत रहा है तो सब एक को, हर एक को टीम के साथ रहना ज़रूरी होता है। तो उन्होंने बताया कि जैसे आज पहली बॉल पर ही मुझे विकेट मिला था तो उसके लिए मेरा कॉन्फिडेंस लेवल बहुत ही बड़ा था। तो और मैं बाकी जो गेंद में सिर्फ ठीक ठाक जगह में बॉल को रखना चाहा और वही काम हुआ और उनमें ही मुझे पाँच विकेट मिला। तो शमी ने आज तो जैसे पहली गेंद पर ही उन्होंने न्यूजीलैंड के ओपनर will young को आउट कर दिया था। फिर उन्होंने रचिन रविंद्र जिन्होंने 75 रन बनाए थे तो उनको उन्होंने आउट कर दिया था। तब न्यूजीलैंड का पकड़ बहुत ही मजबूत था मैच में, तो वही से जैसे मैच का जो रूप वो बदलने लगा। फिर उन्होंने जैसे daryl mitchell को आखिर में उन्होंने आउट किया जिन्होंने सेंचुरी बनाया था, और एक समय तो उन्होंने सेंटनर और मैट हेनरी को लगातार दो दो गेंद में आउट कर दिया था और जैसे एकदम हैट्रिक की मुंह में था, लेकिन हैट्रिक तो नहीं हुआ। लेकिन आज जो भारत 20 साल बाद न्यूजीलैंड को हराया world cup में, और उसमें सबसे बड़ा योगदान है उनका, और इसलिए उनको मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। तो दोस्तों यही था आज का अपडेट। तो वीडियो को अच्छा लगे तो जो लाइक कमेंट शेयर करना, चैनल में नया है तो जाकर सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना। मुलाकात होगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay happy stay healthy, thank you.